Hello dear students, my name is Shreyan Jaiswal and welcome to our YouTube channel Study Zone Engineering, changing the way to learn engineering. तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं mortar के बारे में। तो यह वीडियो का प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर वन है, mortar का वीडियो नंबर वन है। तो हमारी प्लेलिस्ट चली आ रही है बहुत दिनों से बिल्डिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन के ऊपर। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बिल्डिंग मटेरियल है जो कि है mortar. तो आइए पढ़ लेते हैं। mortar क्या होता है? mortar बेसिकली एक वर्केबल पेस्ट होता है और ये प्रिपेयर कैसे बनता है, बनता कैसे ये? ये बाइंडिंग मटेरियल, फाइन एग्रीगेट और वाटर को एक सूटेबल प्रपोर्शन, मतलब एक कोई प्रपोर्शन होगा, कोई प्रपोर्शन में मिलाने में हम जो वर्केबल पेस्ट बनेगा उसे हम बोलेंगे क्या, mortar बोलेंगे। तो ये mortar क्या होता है, हिंदी में बोलूँ तो इसे हम बोलते हैं माल, मतलब बिना गिट्टी का जो माल होता है जो साइड पे बनाते हैं उसे बोलते हैं हम mortar. तो जिसमें गिट्टी नहीं होती। और ये जो ब्रिक होती है, ब्रिक की दीवार बनाने में या ब्रिक मेसनरी में काम में आता है। इससे हम प्लास्टर भी करते हैं और इसे हम ब्रिक के बीच में बॉन्ड बनाने के लिए भी यूज़ करते हैं। तो अब आगे पढ़ते हैं इसके कंस्टिट्यूएंट। तो कंस्टिट्यूएंट ऑफ mortar मतलब इसके क्या-क्या चीज़ है। इसके अंदर तीन चीज़ है, एक तो है बाइंडिंग मटेरियल, दूसरा है फाइन एग्रीगेट, तीसरा है वाटर। तो हम एक एक को समझेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं बाइंडिंग मटेरियल क्या होता है। तो बाइंडिंग मटेरियल दो तरीके के होते हैं बेसिकली, सीमेंट और लाइम। हम दो चीज़ें यूज़ कर सकते हैं बाइंडिंग मटेरियल के यूज़ में। अब बाइंडिंग मटेरियल होता क्या है? बाइंडिंग मटेरियल क्या होता है जो कि पकड़ के रखे, मतलब टू बाइंड। बाइंड मतलब क्या होता है? जकड़ना या चिपकाना। तो हमारी सीमेंट क्या काम करती है? कोई से भी कंस्ट्रक्शन में सीमेंट एक ही काम करती है, वो काम करती है बाइंडिंग मटेरियल का, और थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करती है। तो फाइन एग्रीगेट को जकड़ के रखता है। और क्या होता है कि दो ब्रिक के बीच में जो दो ब्रिक को अपन को चिपकाना है, तो इससे हम बाइंडिंग मटेरियल यूज़ नहीं करेंगे अगर mortar के अंदर तो चिपकेगी नहीं। सेकंड चीज़ है लाइम। लाइम भी वही काम करता है, पर ये पुराने ज़माने में यूज़ हुआ करता था। लाइम इतनी अच्छी स्ट्रेंथ नहीं देता था, इसलिए हम अब इसे यूज़ नहीं करते। हम सीधा यूज़ करते हैं सीमेंट को, और लाइम को ही हम सीमेंट में मिला देते हैं।
अगली चीज़ है फाइन एग्रीगेट। फाइन एग्रीगेट में तीन चीज़ें आती है, सैंड आता है, सुर्खी आती है और सिंडर आता है। इसकी इमेज आपको दिख रही होगी। पहली इमेज है जो सैंड की है, दूसरी है सुर्खी की इमेज, तीसरी है सिंडर की इमेज। तो फाइन एग्रीगेट क्या करता है? फाइन एग्रीगेट फीलर की तरह काम करता है, गैप फील करता है। तो हम फाइन एग्रीगेट को भी हम उसमें यूज़ करते हैं mortar बनाने में। थर्ड चीज़ आती है वाटर। तो वाटर क्या बेसिकली हमको कौन से पीएच का वाटर लेना है? पीएच मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रेशन। तो हमें 6 पीएच से लेके 8 पीएच तक का वाटर हम यूज़ कर सकते हैं कंक्रीट और mortar दोनों बनाने में। आपने हमारी वीडियो कंक्रीट की प्लेलिस्ट देखी होगी और आप mortar की देख रहे हैं तो mortar और कंक्रीट दोनों को बनाने में 6 से लेके 8 तक का पीएच का पानी ले सकते हैं हम। अब हम देखते हैं फंक्शन ऑफ mortar. Mortar के क्या-क्या फंक्शन होते हैं, मतलब इस क्या-क्या काम करता है ये। तो ये काम करता है स्टोन और ब्रिक को चिपकाने का, मतलब जकड़ के रखने का। सेकेंड है ये वेदरिंग रेजिस्टेंट को रजिस्ट करता है वेदरिंग से, मतलब हवा, पानी, धूल, इससे हमें हमारी ब्रिक को, हमारे जो वॉल को है वो बचाता है, अंदर नहीं आ पाती है। थर्ड है to fill empty joints in brick and stone masonry, मतलब अपन ब्रिक की दीवार बना दी अगर अपन ने और उसके बीच के जो जॉइंट रह गए तो वो भी हम mortar से बाद में फील करते हैं। चौथी चीज़ है मेंटेन स्ट्रेंथ ऑफ वॉल, मतलब ये दीवार की मजबूती को बना के रखता है, मजबूती प्रोवाइड करता है। किसी भी घर को दीवार बनाते हैं तो दीवार मजबूत mortar से ही होती है। तो बेसिकली दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।